Hello student, welcome to chemistry with Aryan Tiwari. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं thermodynamics, जो कि एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो हम बात करते हैं कि यहाँ पे thermodynamics क्या होता है, ठीक है। तो thermodynamics में क्या होता है, मतलब हम आ, क्या करते हैं thermodynamics में ये स्टडी करते हैं कि जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एनर्जी हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमारा केमिकल एनर्जी है, जिससे हम कह सकते हैं कि आपका बल्ब जलता है, या हम कह सकते हैं इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक एनर्जी से भी बल्ब जलता है, ठीक है, फैन चलते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनर्जी है। या हम कोई वर्क क्या करते हैं, हम अपने हाथ पैर को चलाते हैं और उसे हम कोई वर्क कर लेते हैं, तो ये भी क्या है, एक टाइप का एनर्जी है। तो हम कह सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनर्जी का रिलेशन जो होता है उसका हम स्टडी करते हैं। या हम ये कह सकते हैं कि जैसे मान लीजिए हम लोग बहुत से केमिकल रिएक्शंस देखे होंगे, ठीक है, तो वो कब फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगा, यानी कब प्रोडक्ट बनेगा और कब नहीं बनेगा, इस सब का जो आंसर है वो कहाँ मिलने वाला है आपको, thermodynamics में मिलने वाला है, ठीक है। तो thermodynamics एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके केमिस्ट्री के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर डेफिनेशन आप जरूर लिख लेंगे। देखिए यहाँ पर thermodynamics, the branch of chemistry which deals with the study of different form of energy, ठीक है, and quantitative relationship between them is known as the thermodynamics, ठीक है। तो अब बात करते हैं thermodynamics में कुछ हमें टर्म पढ़ने होंगे जिसको बोलते हैं हम system, ठीक है। देखिए क्या है आपका system है। अब system क्या होता है, तो जैसे मान लीजिए हमने क्या किया, ये मार्कर लिया है, ठीक है। तो मार्कर का हमें स्टडी करना है, इन्वेस्टिगेशन करना है कि भाई इसका मास कितना होगा, या इसका वॉल्यूम क्या है, या इसका टेम्परेचर क्या है, क्लियर। तो इसी को बोल देते हैं हम system, यानी जिसका हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं, जिस पार्ट या पोर्शन का हम आ, क्या करते हैं, हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं, उसी को क्या बोलते हैं हम, system बोलते हैं, ठीक है। तो system कोई भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जैसे मैं, मेरी बॉडी है, एक system है, ये क्या है, एक system है। अब मेरा वेट क्या है, मेरी मास क्या है, या हमारी बॉडी का टेम्परेचर क्या है, ठीक है, तो ये कह सकते हैं, या वॉल्यूम क्या है, तो ये सब क्या होगा, ये किसके अंदर आएगा, system के अंदर आएगा, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं, इसका डेफिनेशन लिख लेंगे, अ पोर्शन, ठीक है, ऑफ द यूनिवर्स, यानी यूनिवर्स क्या है, यूनिवर्स का ऐसा portion which is under investigation is called the system, ठीक है। तो जिसका हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं, जिसके बारे में हम पता करते हैं कि इसका टेम्परेचर क्या है, वॉल्यूम क्या है, इसका प्रेशर क्या है, ठीक है, तो वो सब क्या है आपके system है। जैसे मान लीजिए हम कहें कि हमारे पास क्या है, एक बीकर है, और बीकर में हमने क्या कर लिया, दो चीज़ें ले लिया। जैसे मान लीजिए हमने ये सी एल ले लिया और एन ए ओ एच ले लिया, तो हम ये कहेंगे कि ये जो सॉल्यूशन है वो क्या हो गया, एक system हो गया। क्या हो गया, एक system हो गया। या कोई हमने गैस ले लिया तो गैस क्या हो गया, एक system हो गया, ठीक है। तो जिसका भी हमें स्टडी करना है उसी को क्या बोलेंगे हम, system बोलेंगे, ठीक है। और दूसरा हेडिंग है क्या है आपका, surrounding. तो system के बाद, यानी system के बाद, यानी इस पेन के बाद की अगर हम बात करें तो जो भी चीज़ें बचेंगी उसी को क्या बोल देंगे हम, surrounding बोल देंगे। या मेरी बॉडी है, बॉडी के, बॉडी को छोड़ करके जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, उसे क्या बोलेंगे हम, surrounding बोलेंगे। यानी system के चारों ओर जो भी प्रेजेंट होगा उसी को क्या बोलेंगे हम, boundary बोलेंगे, ठीक है। तो वही कह रहा है कि everything else in the universe except the except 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 the system, except the system, ठीक है, except the system is called the surrounding. तो system के अलावा जो भी चीज़ें होंगी उसे क्या बोलते हैं हम, surrounding बोलते हैं, ठीक है। अब बात ये आ रही है कि एक और है आपका, देखिए boundary है, क्या है आपका boundary. तो boundary कैसे आप बताएंगे कि जैसे मान लीजिए हमारे पास क्या है, कैसे जैसे हम हैं और हमारा क्या है, surrounding है, तो इन दोनों को जो भी पार्ट सेपरेट करेगा, जो भी इमेजिनरी लाइन होगी, ठीक है, या प्लेन होगा, जो हमें क्या करेगा, सेपरेट करेगा, यानी surrounding और system को जो भी इमेजिनरी प्लेन होगा या कह सकते हैं रियल होगा, वो जो सेपरेट करेगा उसी को क्या बोल देंगे हम, system, क्या बोलेंगे हम, boundary बोल देंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम हैं और हमारे घर में कोई दूसरा है, फैमिली मेंबर है, अगर वो दूसरे कमरे में है तो ये जो वाल है, दीवार है, ये क्या है आपका, एक टाइप का एक boundary है। क्या है, एक boundary है जो दोनों को क्या कर रहा है, सेपरेट कर रहा है, ठीक है। तो सेपरेट करने का मतलब क्या है कि ये रियल भी हो सकती है और इमेजिनरी भी हो सकती है, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे अगर आप बात करें, ये पेन, पेन के चारों तरफ क्या है, तो हम कहेंगे चारों तरफ क्या है आपका, ये तो हो गया पेन system हो गया, और system के बाद क्या हो गया, surrounding हो गया। तो इसके चारों ओर हमें दिख नहीं रहा कि क्या है, तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ जो है एक हम इमेजिनरी चीज़ें सो, सोचेंगे जो surrounding और system को क्या कर रहा है, सेपरेट कर रहा होगा, अलग कर रहा होगा, ठीक है। तो वही कह रहा है कि यानी the region और interface separating the system from the surrounding, यानी कोई भी ऐसा इंटरफेस होगा जो system और surrounding को क्या करेगा, अलग करेगा, उसी को क्या बोलेंगे हम, boundary, ठीक है। तो जनरली अगर हम बात करें तो जो यूनिवर्स है, ठीक है, तो यूनिवर्स जो होता है वो दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, यानी कह सकते हैं system एंड क्या बना होता है आपका, surrounding. तो system और surrounding के मिलने से क्या बनता है, यूनिवर्स बनता है। क्या बनता है आपका, यूनिवर्स बनता है, यानी ब्रह्मांड बनता है, ठीक है। और आप जानते हो कि यूनिवर्स यानी संसार जो होता है वो हर वक्त बदलता रहता है, चेंज होता रहता है, अपने अकॉर्डिंग वो अपने आप को सेटअप करता रहता है, ठीक है। तो वही कह सकते हैं कि जो system होता है जिसका हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं, और surrounding मतलब क्या है, system के अलावा जो भी चीज़ें होती हैं उसे हम क्या बोलते हैं, surrounding बोलते हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं यहाँ पे types of system. Type of system क्या होता है, तो ये कितने टाइप के होंगे system के, तो थ्री टाइप्स के हम देखते हैं। तो अगर हम types of system समझना चाहते हैं तो हम कहाँ चले जाएं, चाय की दुकान पे। तो चाय की दुकान पे अगर चले जाते हैं तो तीनों टाइप के हमें system देखने को मिल जाएंगे। जैसे मान लीजिए आपका आ, कह सकते हैं कोई कप है और उसमें आपका वो चाय डाल रहा है, तो कप कैसा है, ओपन है। कप कैसा है, ओपन है। अगर उसमें वो चाय डाल रहा है तो देखे होंगे कि धीरे धीरे क्या होगी, वो ठंडी हो जाएगी। इसका मतलब क्या है कि एनर्जी एक्सचेंज हो गया, यानी कह सकते हैं अगर कप की बात करें, ठीक है, तो कप में अगर क्या रखा हुआ है, चाय रखा हुआ है, ठीक है। तो कप में अगर ये चाय रखा हुआ है तो हमें कह सकते हैं ये धीरे धीरे एनर्जी को क्या करेगा, वो एक्सचेंज कर लेगा। एनर्जी को क्या करेगा, वो एक्सचेंज कर लेगा। और साथ साथ देखेंगे कि वाटर का जो वेपर होगा वो भी क्या हो जाएगा, वाटर वेपर भी धीरे धीरे निकल जाएगा। यानी हम कह सकते हैं कि इसमें एनर्जी और आ, कह सकते हैं कि मैटर या सब्सटेंस दोनों क्या हो रहे हैं, एक्सचेंज हो रहे हैं। किसके साथ, surrounding के साथ। तो उसको हम बोल देते हैं ओपन है। भाई चाय का जो कप है वो कैसा है, ओपन है, तो कहेंगे ओपन system है। या हम ये कह दें कि कोई हमने बाउल लिया है, उसमें हमने पेट्रोल डाल दिया, तो पेट्रोल डालोगे तो धीरे धीरे देखोगे कि उड़ जाएगा, धीरे धीरे क्या हो जाएगा, उड़ जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि वो भी एक टाइप का क्या है, ओपन system है। तो देखिए क्या होता है ओपन system का डिफिनीशन क्या लिखेंगे, तो देखिए यहाँ पर a system is said to be open, ठीक है, said to be an open system if it can exchange both matter and energy. तो एक्सचेंज बोथ यानी मैटर एंड एनर्जी दोनों को क्या करता है, विद the surrounding, वो दोनों यानी surrounding के साथ क्या करता है, एक्सचेंज कर लेता है, किसको, मैटर और एनर्जी को। तो इसको क्या बोलते हैं हम, ओपन system बोलेंगे, जैसे हमने यहाँ पे बात कर लिया, ठीक है। अब दूसरा टाइप क्या होता है जिसको बोलते हैं क्लोज system. तो आप देखे होंगे कि वो जो जिसमें चाय रखता है यानी केतली, तो केतली में अगर हम देखेंगे तो क्या करता है, चाय को डाल देता है। तो चाय का जो केतली होता है, ठीक है, तो कह सकते हैं वो किसका, या तो स्टील का होगा या तो कि, किसी आ, कह सकते हैं मेटल का होगा। तो उसमें क्या करता है, वो उसमें डाल देता है और उसके बाद देखे होंगे कि उसमें कुछ से लकड़ी से या कह सकते हैं किसी से वो बंद कर देता है। तो वो जो system है ना, वो क्या हो गया, बंद हो गया। क्या हो गया, वो बंद हो गया। तो हम ये कह सकते हैं वो क्या है, आपका क्लोज system है। तो देखे होंगे लेकिन वो धीरे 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 क्या हो जाएगी, वो ठंडी हो जाती है। तो केतली की चाय अगर आप रख देते हो तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, ठंडी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि एनर्जी जो है उसका क्या हो गया, बाहर निकल गया, एनर्जी एक्सचेंज हो गया, किसके साथ, surrounding के साथ। लेकिन जो जब वो बंद हो गया तो उसके साथ जो मैटर होगा यानी सब्सटेंस होगा, जैसे वाटर वेपर है, वो तो कभी एक्सचेंज नहीं होगा, बाहर नहीं निकलेगा, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं ये क्या हो गया, आपका क्लोज system हो गया। क्या हो गया, क्लोज system हो गया। तो देखिए यहाँ पे कह रहा है क्लोज system, if ये इफ ये system can exchange, ठीक है, ओनली एनर्जी, तो वह क्या करता है, एनर्जी को ही क्या करता है, वो केवल एक्सचेंज करता है with the surrounding but not matter. तो मैटर को सराउंड कह सकते हैं एक्सचेंज नहीं करता है। It is called a close system. उसे हम क्या कहेंगे, क्लोज system कहेंगे। जैसे एग्जांपल इसे लिखना है तो ले सकते हैं tea place in a close steel pot. तो अगर हम किसी क्लोज स्टील पॉट में हम क्या करते हैं, चाय को रख लेते हैं, तो क्या हो जाएगा आपका क्लोज system हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, क्लोज system होगा। अगर इसे लिखें तो देखिए इसमें कह रहा है एनर्जी चेंज हो रही है, तो पहले एनर्जी ज़्यादा रही होगी चाय की, बाद में धीरे धीरे ठंडी हो गई तो एनर्जी कम हो गई, तो चेंज जो होगा यानी एनर्जी जो चेंज होगा, यानी जिसे हम डेल्टा ई लिखेंगे, वो क्या होगा, कभी भी जीरो के इक्वल नहीं होगा, यानी क्या हो जाएगा, कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी एनर्जी चेंज। जैसे मान लीजिए एनर्जी पहले ज़्यादा थी बाद में कम आया, ठीक है, तो जब आप सब्सट्रैक्ट कराओगे या माइनस करोगे तो वैल्यू कुछ आएगी, तो हम कहेंगे वो तो जीरो के इक्वल लेकिन नहीं होगी, कुछ वैल्यू आएगी, ठीक है। अब उसी टाइम से अगर बात करें तो जो मास होगा तो मास में भी क्या हो जाएगा, चेंजिंग, क्योंकि मैटर बाहर जा रहा है, मैटर कहाँ जा रहा है, बाहर, तो हम कहेंगे जो एनर्जी मैटर चेंज होगा यानी मास चेंज होगा वो भी जीरो नहीं होगा, ठीक है, यानी delta M equal to is not equal to zero लिखेंगे। यहाँ पे अगर बात करें क्लोज system में, तो क्लोज system में क्या कह रहा है, कह रहा है एनर्जी, भाई चाय ठंडी हो रही है, चाय क्या हो रही है, ठंडी हो रही है, लेकिन उसमें जो चाय है वो बाहर निकल नहीं रहा, उसमें वाटर जो है वो बाहर नहीं निकल रहा, क्यों, क्योंकि हमने एक क्लोज स्टील कंटेनर में हमने इसको रख दिया है, ठीक है, या केतली में हमने चाय को रख दिया है, तो इसलिए हम ये कह सकते हैं उसमें केवल एनर्जी बहेगी, एनर्जी बाहर जाएगी, मैटर नहीं जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं डेल्टा ई जो होगी वो is not equal to zero होगी, लेकिन मैटर तो जा नहीं रहा है, तो हम ये कहेंगे कि इसका जो मास होगा, ठीक है, वो क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि पहले जितना था बाद में भी उतना ही रहेगा। तो डेल्टा एम जो होगा वो क्या होगा, चेंज इन मास जो होगा वो जीरो होगा, ठीक है। अब बात करते हैं आइसोलेटेड system. अब देखे होंगे क्या करता है वो जो दुकान वाला होता है, चाय वाला, वो क्या करता है, के, कह सकते हैं एक बॉटल में रखता है या बॉटल टाइप का रखता है, जिसमें हम कह सकते हैं कि वो इंसुलेटेड होता है। क्या होता है, वो इंसुलेटेड होता है, जिसमें हम कह सकते हैं ये सेलो का आता है, जिसमें कह सकते हैं कि हम अगर वो सब्सटेंस को रखें या किसी गर्म पानी को रख लेते हैं, गर्म चाय को रख लेते हैं, तो वो बाहर उसमें कह सकते हैं वो जल्दी ठंडा नहीं होता है, चार पाँच घंटे मतलब ठंडी नहीं होते, ठंड नहीं होता है। तो हम ये कह सकते हैं उसको क्या बोलते हैं, थर्मोफ्लास्क, यानी हम कह सकते हैं वो इंसुलेटेड होता है। क्या होता है, वो इंसुलेटेड होता है, जिसमें से हम कह सकते हैं ना तो एनर्जी बाहर जा सकती है और ना ही मैटर, यानी एनर्जी भी ना बाहर जाए और मैटर भी ना जाए, तो इसी को बोलते हैं आइसोलेटेड system. क्या बोलते हैं इसे, आइसोलेटेड system. क्लियर हुआ? तो ये लिख सकते हैं if a system can neither change matter, matter को चेंज नहीं करेगा, नार एनर्जी, और एनर्जी को भी चेंज नहीं करेगा विथ the surrounding, यानी surrounding के साथ ना तो एनर्जी को चेंज करेगा यानी एक्सचेंज करेगा, और ना ही कहेंगे मैटर को चेंज करेगा, तो इसको क्या बोलेंगे, तो इसको बोलेंगे आइसोलेटेड system. तो इट इज कॉल्ड, लिख सकते हैं यहाँ पे, it is called isolated, isolated system, isolated system. Clear हुआ? तो इसे क्या बोलेंगे हम, आइसोलेटेड system बोलेंगे। तो हम लिख सकते हैं इसका example tea placed in a thermoflask. तो थर्मोफ्लास्क में अगर हम क्या करते हैं, चाय को रख लेते हैं तो वो जल्दी ठंडा नहीं होता है, क्योंकि एनर्जी एक्सचेंज नहीं होती है और हम ये कहेंगे उसमें मैटर भी एक्सचेंज नहीं होता है, ठीक है। तो ये था आपके थ्री टाइप के, यानी ओपन system थे और क्लोज system थे और आइसोलेटेड system थे। तो इसमें अगर हम लिखें तो डेल्टा ई जो होगा, एनर्जी जो चेंज होगी वो तो हो नहीं रही है, तो इसका मतलब वो जीरो होगा। और मास भी चेंज नहीं हो रहा, क्यों? क्योंकि मैटर चेंज नहीं हो रहा, मैटर एक्सचेंज नहीं कर रहा है, तो ये भी जीरो के इक्वल नहीं होगा। तो ये कभी-कभी क्या होते हैं एग्जाम में ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में पूछे जाते हैं, ठीक है।